पाठ का शीर्षक है किरमिच की गेंद।
गर्मी की छुट्टियाँ थीं। दोपहर के समय दिनेश घर में बैठा कोई कहानी पढ़ रहा था। तभी पेड़ के पत्तों को हिलाती हुई कोई वस्तु धम से घर के पीछे वाले बगीचे में गिरी। दिनेश आवाज़ से पहचान गया कि वो वस्तु क्या हो सकती है। वो एकदम से उठकर बरामदे की चिक सरकाकर बगीचे की ओर भागा।
अरे अरे बेटा, कहाँ जा रहा है? बाहर लू चल रही है।
दिनेश की माँ मशीन चलाते चलाते एकदम ज़ोर से बोली, परंतु दिनेश रुका नहीं। उसने पैरों में चप्पल भी नहीं पहनी। जून का महीना था, धरती तवे की तरह तप रही थी, पर दिनेश को पैरों के जलने की भी चिंता नहीं थी। वो जहाँ से आवाज़ आई थी उसी ओर भाग चला। सामने की क्यारी में भिंडियों के ऊंचे-ऊंचे पौधे थे। एक ओर सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। क्यारियों के चारों ओर हरे-हरे केले के वृक्ष लहरा रहे थे। दिनेश ने जल्दी-जल्दी भिंडियों के पौधों को उलटना-पलटना आरंभ किया। जब वहाँ कुछ नहीं मिला तो उसने सारी सीताफल की बेल छान मारी। बराबर में ही घूस ने गड्ढे बना रखे थे। ढूंढते ढूंढते जब उसकी निगाह उधर गई तो उसने देखा कि गड्ढे के ऊपर ही एक बिल्कुल नई चमचमाती किरमिच की गेंद पड़ी है।
आहा!
दिनेश ने हाथ बढ़ाकर गेंद उठा ली। लगता था जैसे किसी ने उसे आज ही बाज़ार से खरीदा है। उसने उसे उलट-पलट कर देखा, परंतु कुछ भी समझ में नहीं आया। नज़र उठाकर उसने पास की तिमंजिली इमारत की ओर देखा कि हो सकता है किसी बच्चे ने इसे ऊपर से फेंका हो, परंतु उस इमारत के इस ओर खुलने वाले सभी दरवाजे और खिड़कियाँ बंद थे। छत की मुंडेर से लेकर नीचे तक तेज धूप चिलचिला रही थी।
फिर कौन खरीद सकता है नई गेंद?
दिनेश ने सुधीर, अनिल, अरविंद, आनंद, दीपक सभी के नाम मन में दोहराए।
यदि गेंद खरीदी भी है तो इस दोपहरी में से नीचे कौन फेंकेगा? हो ना हो ये गेंद बाहर से ही आई है।
उसने सड़क पर बने गोल चक्कर के बगीचे की ओर देखा, परंतु वहाँ पर केवल दो चार गायें ही दिखाई पड़ी जो पेड़ों के नीचे सुस्ता रही थीं। उसे ध्यान आया कि जाने कितनी बार अपने मोहल्ले के बच्चों की गेंदें क्रिकेट खेलते हुए दूर चली गईं और फिर कभी नहीं मिली। एक बार तो एक गेंद एक चलते हुए ट्रक में भी जा पड़ी थी। तभी भीतर से माँ की आवाज़ आई।
अरे दिनेश, तू सुनेगा नहीं। सब अपने अपने घरों में सो रहे हैं और तू धूप में घूम रहा है।
दिनेश गेंद को हाथ में लिए हुए भीतर आ गया। ठंडे फर्श पर बिछी चटाई पर वो लेट गया और सोचने लगा।
भले ही गेंद मोहल्ले में किसी की ना हो, परंतु ईमानदारी इसी में है कि एक बार सबसे पूछ लिया जाए।
गर्मी की छुट्टियाँ थीं। बच्चों ने खेलने की सुविधा को ध्यान में रखते हुए एक क्लब बनाया हुआ था। उस क्लब में सभी बच्चों के लिए बल्ले थे और गेंद खरीदने के लिए वे आपस में क्लब का चंदा देकर पैसे इकट्ठा कर लेते थे। शाम को सारे बच्चे इकट्ठा हुए।
अरे हाँ, पहले मेरी मे, मे, मे,
आ रहा आ रहा।
दिनेश ने सभी से पूछा।
मुझे एक गेंद मिली है।
हाँ?
अगर तुम में से किसी की गेंद खो गई हो तो वह गेंद की पहचान बताकर गेंद मुझसे ले सकता है।
तभी अनिल बोला।
गेंद तो मेरी खो गई है।
कब खोई थी तेरी गेंद?
यही कोई चार महीने पहले।
तो वह गेंद तेरी नहीं है।
दिनेश ने कहा।
फिर वो मेरी होगी।
सुधीर ने तुरंत उस पर अपना अधिकार जताते हुए कहा।
वो कैसे?
दिनेश ने पूछा।
तू मुझे गेंद दिखा दे, मैं अपनी निशानी बता दूँगा।
वाह, ये कैसे हो सकता है?
दिनेश बोला।
गेंद देखकर निशानी बताना कौन सा कठिन है? बिना देखे बता तब जानू।
तभी ऊपर से दीपक उतर आया।
दीपक अपना मतलब सिद्ध करने तथा अवसर पड़ने पर सभी को मित्र बना लेने में चतुर था। गेंद की बात सुनकर दीपक बोला,
गेंद मेरी है।
कैसे तेरी है?
कैसे तेरी है?
सभी ने एक साथ पूछा।
कल ही तो तू कह रहा था कि इस बार तेरे पापा तुझे गेंद लाने के लिए पैसे नहीं दे रहे हैं।
मेरी गेंद तो पाँच महीने पहले खोई थी।
दीपक ने कहा,
जब बड़े भैया की शादी हुई थी ना, तभी सुनील ने मेरी गेंद छत पर से नीचे फेंक दी थी।
दिनेश अच्छी तरह जानता था कि ये गेंद दीपक की नहीं है। दीपक की गेंद पाँच महीने पहले खोई थी और ये कभी हो ही नहीं सकता कि गेंद पाँच छह महीने पड़ी रहे और उस पर मिट्टी का एक भी दाग ना लगे। दीपक ने कहा।
मैं कुछ नहीं जानता। गेंद मेरी है। वो मेरी है और सिर्फ़ मेरी है।
अरे जा जा, बड़ा आया गेंद वाला। क्या सबूत है कि यही गेंद नीचे फेंकी थी?
अनिल ने पूछा। दीपक ने कहा।
हाँ, सबूत है। मुझे गेंद दिखा दो, मैं फ़ौरन बता दूँगा।
दिनेश ने देखा कि झगड़ा बढ़ रहा है। गेंद हथियाने के लिए दीपक सुधीर और सुनील का सहारा ले रहा है। वो जानता था कि यदि गेंद दीपक के पास चली गई तो ये तीनों मिलकर खेलेंगे।
अच्छा मैं गेंद ला रहा हूँ, परंतु जब तक पक्का सबूत नहीं मिलेगा मैं किसी को दूँगा नहीं।
दिनेश ने कहा, गेंद आ गई। दीपक उसे देखते ही बोला।
ये मेरी है, यही है मेरी गेंद। ये लाल रंग का निशान मेरी ही गेंद पर था।
वाह, सभी गेंदों पर ऐसे ही निशान होते हैं।
हाँ हाँ,
अनिल ने दिनेश का साथ देते हुए कहा। दीपक ने फिर ज़ोर लगाया।
मैं अपने पापा से कहलवा सकता हूँ कि गेंद मेरी है।
अरे जा, ऐसे तो मैं अपने बड़े भाई से कहलवा सकता हूँ कि गेंद दिनेश की है।
अनिल ने कहा।
कुछ भी हो, गेंद मेरी है।
दीपक ने उसे धरती पर मारते हुए कहा।
धरती पर टप्पा पड़ते हुए मेरी गेंद में से ऐसी ही आवाज़ आती थी।
मेरे साथ बाज़ार चल, दुकानों पर जितनी गेंदें हैं सभी के टप्पे की आवाज़ ऐसी ही होगी।
अनिल ने फिर उसकी बात काट दी।
अच्छी बात है, तो मैं इसे सड़क पर फेंक दूँगा। देखूँ कैसे कोई खेलेगा। अरे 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 अरे
अरे अरे अरे
अरे अरे अरे, रुक जा,
अरे छोड़ो मुझे।
अरे
अरे
रुक जा।
दीपक ने जैसे ही गेंद को सड़क पर फेंकने के लिए हाथ उठाया कि अनिल और दिनेश ने उसे पकड़ लिया। अब दीपक ने रुआंसे होते हुए अपना अंतिम हथियार आजमाया। बोला,
या तो गेंद मुझे दे दो, नहीं तो मैं इसके पैसे सुनील से लूँगा।
अब तो सुनील, दीपक और सुधीर का गुट मजबूत होने लगा था। तीनों का ही कहना था कि गेंद दीपक की है और उसे ही मिलनी चाहिए। दिनेश तब तक चुप था। वास्तव में दिनेश का मन उस समय सबके साथ मिलकर उस गेंद से खेलने को कर रहा था। बोला,
अब चुप भी रहो, झगड़ा बाद में कर लेंगे। अपने अपने बल्ले ले आओ, पहले खेल लें।
हाँ, ये।
पाँच मिनट के भीतर ही खेल आरंभ हो गया। अभी दो चार बार ही खेला था कि वो चमकदार नई गेंद एकदम जोर से उछली और दरवाजा पार कर सड़क पर जाते हुए एक स्कूटर में बनी सामान रखने की जालीदार टोकरी में जा गिरी। स्कूटर वाले को शायद पता भी नहीं चला। तेजी से चलते हुए स्कूटर के साथ गेंद भी चली गई। बच्चे पहले तो चिल्लाते हुए स्कूटर के पीछे भागे,
अरे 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 अरे।
परंतु जल्दी ही सब रुक गए। वे समझ गए थे कि स्कूटर के पीछे भागना बेकार है। एक पल के लिए सभी ने एक दूसरे की ओर देखा और फिर सभी ठहाका मारकर हंस पड़े।
Kirmich Ki Gend. अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम। विषय संयोजन डॉक्टर मंजुला माथुर, पाठ समन्वय डॉक्टर लता पांडे, निर्माण संचालन प्रभुदयाल खट्टर, आलेख शांता कुमारी जैन, कलाकार नीरज यादव, अंजलि, आकाश, उत्कर्ष, ध्रुव और मुकुल, तकनीकी नियंत्रण पुष्पलता कुमार, तकनीकी समन्वय सतीश लाड़े, ध्वन्यांकन दीपक पांडे और अमिता भट्टी, निर्माण सहयोग दाऊदयाल चतुर्वेदी, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.